नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Bharat Jain. स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे इस YouTube channel Bharat Jain पर। और आज आप लोगों के लिए लेके आया हूं बहुत ही जबरदस्त स्मार्ट गैजेट्स हैं जो आपकी सिक्योरिटी के लिए और आपकी घर की सिक्योरिटी के लिए काफी काम के हैं। जी हां, आज मेरे पास में है ओजोन की तरफ से आने वाले दो ऐसी डिजिटल सेफ जिसके अंदर आप आपकी ज्वेलरी, आप आपका कैश और आपके इंपॉर्टेंट जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको आप अच्छे से सिक्योर करके रख सकते हैं। शायद अगर आपको ये खतरा हो कि कहीं आपकी जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो चोरी ना हो जाए, अगर आप ये चाहते हैं कि अगर कभी घर में आग लगी हो तो इसके अंदर ये जल के राख ना हो जाए, इसके लिए इस तरह की सेफ का यूज होना हमारे घर के लिए काफी जरूरी होता है। तो दोस्तों, इस पूरे वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को ये दोनों जो सेफ है, मतलब एक छोटी साइज की है और एक बड़ी साइज की है, क्या डिफरेंस है इसके बारे में बात करेंगे, क्यों आपको ये दोनों सेफ यूज करनी चाहिए, कैसे ये घर में इंस्टॉल होती है, क्या-क्या इसके अंदर के फीचर्स हैं और ये जो कंपनी है ओजोन वो क्या है और वो कितनी बड़ी है, क्यों आपको ओजोन प्रीफर करना चाहिए, इसके बारे में अच्छे से हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ozone overseas के बारे में कि ये कंपनी क्या है। Actually ozone overseas private limited जो कंपनी है वो करीबन 20 साल की लेगेसी के साथ में यहां पर इंडिया के अंदर है। तो आर्किटेक्चरल हार्डवेयर के अंदर ये लीडर तो है ही है, साथ साथ में डिजिटल सिक्योरिटी सॉल्यूशंस के भी अंदर ये कंपनी काफी अच्छे से वर्क करती है। ये कंपनी इंटरनेशनली वर्क करती है और पूरे पैन इंडिया के अंदर इनके डीलर डिस्ट्रीब्यूटर्स अवेलेबल हैं। अगर आप इनके प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में तो लिंक दे ही रहा हूं, साथ साथ में इनके चैनल पार्टनर्स भी हैं जो पूरे इंडिया के अंदर फैले हुए हैं और इनकी अपनी खुद की ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म वेबसाइट है जहां पर जाकर आप इस तरह के प्रोडक्ट को बाय कर सकते हैं। सो दोस्तों, ये तो हो गई कंपनी के बारे में कंप्लीटली बात। अब हम इन दोनों जो प्रोडक्ट है उनको अनबॉक्स करते हैं और सबसे पहले मैं अनबॉक्स करना चाहूंगा हमारे इस tusker-10 प्रोडक्ट को, जो कि करीबन सेवन केजी का है। मतलब इसका जो वेट है वो बहुत ज्यादा नहीं है, सेवन केजी का वेट है और इसके अंदर करीबन 10 लीटर इसका जो वॉल्यूम है वो है। अगर इसकी मैं पूरी डायमेंशन की बात करूं तो आप डिस्प्ले पे देख रहे हैं ये जो डायमेंशन है कि कितना वो चौड़ा है, कितने उसकी विड्थ है, कितनी उसकी चौड़ाई है, वो सब आपको यहां पर मिल जाएगी। ये जो प्रोडक्ट है वो करीबन 2 साल की इनबिल्ट वारंटी के साथ में आपको मिल जाता है। सो इस जो प्रोडक्ट है उसका मॉडल नंबर है tusker-10 और ये आप ऑफिस में, आप आपके घर पर इसको यूज कर सकते हैं। आप रिटेल अगर आपकी शॉप है वहां पर भी आप इसको यूज कर सकते हैं। अगर मैं फीचर्स के बारे में बात करूं तो इसके अंदर आपको मिल जाता है पासवर्ड है, एलईडी डिस्प्ले है और इमरजेंसी कीज भी है। तो चलिए पहले इसको अनबॉक्स करते हैं। ओजोन की तरफ से मिला है हमें एक ये एनवलप, और एनवलप में हमें यहाँ पर मिली है एक ये इमरजेंसी कीज, एक है यहाँ का यूज़र मैनुअल, और ये हमने जो चेकलिस्ट है वो है कि इसमें क्या-क्या है उससे रिलेटेड। इसको एक बार साइड में रखते हैं। और एक ओजोन का किचन भी है कुछ इस तरह का। सो, दोस्तों ये है कम्प्लीटली यहाँ पर हमारे पास में tusker-10 डिजिटल सेफ, और इसका जो लुक है वो थोड़ा सा ब्लूइश है, मतलब आपको थोड़ा ब्लैक भी दिखेगा लेकिन एक्चुअली ये ब्लूइश है। और यहाँ पर ये पूरा कंप्लीट मेटल का है, स्टील का है, राइट। यहाँ पर हमें कुछ कीपैड देखने के लिए मिलता है, एक एलईडी डिस्प्ले देखने के लिए मिल रहा है, और एक यहाँ पर ओजोन की हमें यहाँ पर ब्रांडिंग देखने के लिए मिल रही है। एक यहाँ पर इसको ओपन करने के लिए नॉब दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले अभी हमें इसको ओपन करना है, नया पीस है तो यहाँ पर ये जो ओजोन वाली ब्रांडिंग है ये कवर यहाँ से ओपन होगा। तो अगर आपके थोड़े से नाखून बड़े हों तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो, और या फिर आप कुछ चीज़ें ले सकते हो। इस तरह से ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद में ये जो इमरजेंसी कीज़ है वो आपको इंसर्ट करना है इसमें, और ये जैसे ही हम लोगों ने इसको घुमाया, घुमा के इसको पकड़ के रखना है, एंड then after इसको घुमाना इस नोब को, तो ये लॉक ओपन हो जाएगा। जैसे ही ये हमारा लॉक ओपन हुआ, ये यहाँ पर कम्प्लीटली ओपन हो चुकी है हमारे पास में हमारी डिजिटल सेफ। इसके अंदर हमें मिलती हैं एवरेडी की बैटरीज हैं, एक ही emergency I think power bank है जो इसको ओपन करने के लिए काम आएगा, कुछ बोल्ट्स हैं, ठीक है, बस इतना मिलता है। और अगर इसके अंदर डेप्थ और ये सब देखें तो आपको कुछ अंदर से आराम से दिखाई दे रहा होगा कि किस तरह का चीज़ है ये। अब ये वाली जो चीज़ है ये है इमरजेंसी पावर बैंक। अगर इसकी बैटरी फिनिश हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर ये digital locker है आपके पास में, अगर इमरजेंसी जो आपकी कीज़ हैं वो आपके पास में नहीं है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर आपके डबल ए वाले जो सेल हैं वो चार सेल लगेंगे, चार बैटरीज लगेगी, और इस पिन को उसके अंदर इंसर्ट करेंगे तो इसको पावर मिल जाएगा। ओके, ये इमरजेंसी के टाइम पे अगर इसकी बैटरी फिनिश हो गई हो तो। अब इसको जो फिटिंग करना होता है वो होता है एक्चुअली ये जो साइज़ है ये वार्डरोब्स के लिए बनाई गई है साइज़, आप आपके वार्डरोब्स में इसको फिट कर सकते हैं। फिट करने के लिए बैक साइड में आप यहाँ पर ये देख पा रहे होंगे दो होल हैं और इस होल के अंदर ये आपके कुछ बड़े से स्क्रूज हैं। इसको आप वॉल के ऊपर, वार्डरोब के ऊपर अच्छे से कस के टाइट कर दीजिए ताकि ये वहाँ से हिले नहीं, वरना लोगों के दिमाग में क्या आ रहा होगा कि यार ये छोटी सी चीज़ है, सेवन के जी है, अगर मैं इसके अंदर कोई भी चीज़ रखूँ तो कोई भी उठा के लेके चला जाएगा, भले उससे लॉक नहीं खुल रहा है, बाद में जाके वो कुछ भी कर सकता है। नहीं, ऐसा नहीं है। एक्चुअली इसको आपको फिक्सअप करना पड़ेगा। तो सबसे पहले इसको फिक्सअप किया जाता है। फिक्स करने के बाद में आप कोई भी एक लोकेशन पे, इसके बाद में इसका आप यूज़ कर सकते हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पर अब बैक साइड में बैटरी रखने का, बैटरी लगाने के लिए ऑप्शन है। ये देखिए आपके सामने यहाँ पर करीबन आपकी चार बैटरीज यहाँ पर लगेगी। सो दोस्तों अभी हमने इसमें अपना पासवर्ड सेट कर दिया है। मैनुअल इमरजेंसी जो कीज़ है उससे हमने ओपन किया इसको, और हमारा अभी जो फिलहाल पासवर्ड है, अगर वो पासवर्ड प्रेस करना चाहो तो सबसे पहले हैश किया one two three four and then again hash, और यहाँ से ये ओपन हो गया, नॉब घुमाया और ये ओपन। अगर आप अपना पासवर्ड को रीसेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर बैक साइड पे ये देखिए रीसेट की बटन है, इसको एक बार सिंगल ही प्रेस करना है। इसके बाद में आपको आपका जो पासवर्ड है वो एंटर करना है और हैश करेंगे तो आपका जो पासवर्ड है वो भी यहाँ पर सेव हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर दो चीज़ें इसके अंदर इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि अगर आप किसी को अपना पासवर्ड नहीं दिखाना चाहते तो हिडन पासवर्ड भी आप इसके अंदर एंटर कर सकते हैं। कैसे करना है मैं बताता हूँ। सबसे पहले आप हैश दबाएंगे, इसके बाद में स्टार दबाएंगे, जीरो जीरो दिखाई देगा। ये देखिए आपको कोई भी पासवर्ड यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है, ताकि अगर आपके पास में आपके साथ में कोई हो और आप उसको वहाँ पे पासवर्ड नहीं शो करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर नहीं शो होगा। अगर इन केस अगर आपका समझ लो यहाँ पर बैटरी पावर डाउन हो जाता है तो यहाँ पर ये फ्लैश करेगा, ठीक है, आपको बताती रहेगी यहाँ पर बैटरी का सिंबल जो आप देख रहे हैं कि आपकी बैटरी जाने वाली है, तो आप बैटरी को चेंज कर दीजिए। बट इन केस कि अगर आप बैटरी चेंज नहीं कर पाए तो आपको क्या करना है, जैसे कि मैंने बताया कि डिवाइस के साथ में ऑलरेडी ये वाला जो पावर बैंक है वो आता है, चार बैटरी आप इसके अंदर लगा दीजिए और इसके साथ में ये वाली जो पिन है वो जाएगी आपकी इसके अंदर। जैसे ही आप इसको इंसर्ट करेंगे इसको पावर मिल जाएगा इस पूरे कीबोर्ड को। आप आपका पासवर्ड अनलॉक करो और आपका ये ओपन हो जाएगा, फिर आप अंदर बैटरी को रिप्लेस कर सकते हैं। सो, इस तरह से ये पूरी की पूरी जो सेफ है वो काम करती है, बहुत ही ज़बरदस्त है। होटल इंडस्ट्रीज के अंदर कई जगह पर इसी सेफ का यूज़ किया जाता है। अब हम बात करेंगे Safilo बायो वन के बारे में, जिसके अंदर फिंगरप्रिंट भी है और उसके अंदर आप फिंगरप्रिंट के साथ साथ में आप डबल ड्यूअल ऑथेंटिकेशन भी दे सकते हैं। तो चलिए उसको अब अनबॉक्स करते हैं। सो दोस्तों ये है दूसरा वाला हमारे पास में जो बायोमेट्रिक के साथ में आता है, इसका नाम है Safilo बायो वन। अगर हम इसकी बात करें तो इसके अंदर 40 लीटर कैपेसिटी है, मतलब इतना बड़ा है, और इसका जो वेट है वो करीबन 20 केजी के आसपास इसका वेट है, तो काफ़ी हेवी भी है, काफ़ी बड़ा भी है। अगर आप कुछ ज़्यादा चीज़ें रखना चाहते हैं, डॉक्यूमेंट, ज्वेलरी और कैश, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ये भी आपके होम ऑफिस और आपके शॉप के अंदर आप इसका बेहतरीन तरीके से यूज कर पाएंगे। अगर फीचर के बारे में बात करूं यहां पर तो ये फिंगरप्रिंट से ऑपरेट होता है, पासवर्ड से ऑपरेट होता है, एलईडी डिस्प्ले आपको मिल जाएगा। ऑटो फ्रीज फीचर जो है वो यहां पर भी काम करता है कि अगर आप तीन बार अगर रॉन्ग पासवर्ड अगर किसी ने एंटर किया तो ये ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। सो, ये फीचर आपको यहाँ पर मिल जाएगा और टच पैनल इसके अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा। सो, चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं फटाफट से। सो सेम एनवलप हमें यहाँ पर भी देखने के लिए मिल रहा है और ये इसका बैक साइड, ये इसका फ्रंट साइड, यहाँ पर है कवर और ये डिस्प्ले हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। जो मैनुअल है उसमें क्या क्या है इसमें भी देख लेते हैं। सेम हमें यहाँ पर कीज़ देखने के लिए मिल रही है जो थोड़ी बड़ी है उससे, जो हमारा फर्स्ट वाला था थोड़ी सी अलग हेवी वाली कीज़ हैं। मैनुअल है और इसके साथ में इसके अंदर क्या क्या चेकलिस्ट है, क्या क्या आया है उसके बारे में मेंशन किया गया है। चलिए अब इसको ओपन करते हैं हम। ये जो है वो मैनुअल की को लगाने के लिए, और खुल गया, खुल जा सिम सिम। अब जैसे ही हमारे पास में खुला, इसके अंदर भी हमें मिलते हैं बहुत सारे स्क्रूज एंड फीचर्स। एक पावर बैंक, मतलब इसको इमरजेंसी ओपन करने के लिए एक पावर बैंक है, बैटरीज हैं और ये है इसका पूरा का पूरा यहाँ पर बैटरी लगाने के लिए हमारे पास में ऑप्शन। सो हम यहाँ पर पहले सबसे पहले बैटरी प्लेस कर देते हैं। पावर बीप से हमें पता चल जाएगा पावर ऑन हो गया है। सो दोस्तों यहाँ पर ये पावर ऑन हो चुका है और इसको एक बार लॉक किया मैंने, अगेन एफ पी कंफर्म, ओके दो बार करना है और ये हमारा हो चुका है। अब देखिए मैं इसको लॉक करता हूँ, ये लॉक हो गया। यानी कि जैसे ही हमने इमरजेंसी से, आ, इमरजेंसी जो की है उससे हमने ओपन किया, ओपन करने के बाद में बैटरी इंसर्ट करी, जैसे ही हमने बैटरी इंसर्ट करी इसके बाद में डायरेक्टली फिंगरप्रिंट मांगा। अगर इसके अंदर आप फिंगरप्रिंट की क्वांटिटी के बारे में बात करें तो इसके अंदर 29 फिंगरप्रिंट आप इनरोल कर सकते हैं, one by one, one by one. तो आपके एक ही हाथ की दो या चार फिंगरप्रिंट ले सकते हैं। फैमिली मेंबर्स हैं आप उनके भी इनरोल इसके अंदर आप कर सकते हैं। जस्ट ओपन करना है आपको, ओपन यानी कि ऑटो लॉक ओपन हो जाता है। इसके अंदर कुछ इसी तरह का पूरा सेटअप दिया हुआ है। अब रही बात इसके अंदर फीचर्स की, सो इसको लॉक करना है, मैंने यहाँ से वापस से लॉक किया। जैसे यहाँ पर आप हाथ से पाम से कुछ ऐसे करेंगे, आपके पास में यहाँ पर फिंगरप्रिंट के लिए भी, आ, पासवर्ड के लिए भी आपके पास में यहाँ पर ऑप्शंस खुल जाएंगे। यहाँ पर आप डायल कर सकते हैं।
वन टू थ्री फोर हमने यहाँ पर सेट कर दिया एक बार में। सो, दोस्तों इसके अंदर आपको पीछे बैक साइड पे रेड एंड ग्रीन दो कलर की बटन दी हुई है। किस तरह से आपको पूरे पासवर्ड को रीसेट करना है, किस तरह से सेटिंग करनी है, मैनुअल के अंदर कंप्लीटली यहाँ पर बताया गया है। अगर मैं यहाँ पर बताने जाऊँगा वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। इंस्टॉलेशन के टाइम पर आपको ध्यान रखना है कि इसके अंदर पीछे की साइड में चार स्क्रू लगाने के हैं, तो उससे आप फिक्सअप कर सकते हैं। इसके बाद में आप इसको फिंगरप्रिंट से ओपन कर सकते हैं, आप पासवर्ड से ओपन कर सकते हैं। आप थोड़ा और सिक्योरिटी चाहते हैं तो आप ड्यूअल ऑथेंटिकेशन दे सकते हैं, मतलब आपको पासवर्ड भी डालना है और आपको फिंगरप्रिंट भी डालना है तो ही ये सेफ ओपन होगी। तो ऐसा भी अगर कुछ सेटअप करना चाहे तो आप इसके अंदर कर सकते हैं। अगर हम इस सेफ की क्वालिटी की बात करें तो पूरा मेटल का, स्टील का है और काफ़ी हैवी है। जैसे कि मैंने आपको बताया अप्रॉक्सीमेट 20 केजी के आसपास का इसका वेट है। इसके अंदर एक और अच्छा फीचर है, वो है यहाँ पर एक लाइट दी हुई है, तो जैसे ही ये ओपन होता है तो आपको इसके अंदर आपको एक लाइट देखने के लिए मिलती है। सो दोस्तों ये है हमारे पास में दोनों हमारी डिजिटल सेफ tusker-10 और safilo बायो 1। अगर मैं इसके कॉस्टिंग की अगर बात करूं तो ये करीबन आपको 5600 के आसपास में आपको यहाँ पर पड़ेगी। अगर आप खरीदना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं, वहां पर जाकर आप बाय कर सकते हैं। आइदर इनकी जो चैनल पार्टनर है वहां से भी इसको मंगवा सकते हैं। Safilo बायो 1 के बारे में बात करें तो ये जो सेफ है वो करीबन आपको जाती है 15,000 प्लस, मतलब 15 से 16,000 के बीच में। और अगर आप इसको भी खरीदना चाहते हैं तो सेम एज इट इज मैं लिंक दे दूंगा। मुझे लगता है आज का जो वीडियो है वो क्वाइट इंप्रेसिव लगा होगा आपको, फीचर्स आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, आपको ये भी समझ में आया होगा कि क्यों इसको यूज करना चाहिए और क्यों ओजोन के साथ में आपको जाना चाहिए। काफ़ी ट्रस्टेड ब्रांड है, सो आप इसके ऊपर बहुत अच्छे से रिलाई कर सकते हैं। काफ़ी पुरानी ब्रांड है, सो आप इस तरह की सेफ ओजोन की बाय कर सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर कुछ नई टाइप की टेक्नोलॉजी, नए गैजेट्स और नई टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ में। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, दूसरों के साथ में शेयर करिएगा। धन्यवाद हमारे इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।